नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand में शून्य पहुंचा न्यूनतम तापमान। Jharkhand के राजधानी Ranchi स्थित कांके का न्यूनतम तापमान सोमवार की सुबह जीरो डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। यहाँ साल का अब तक का सबसे ठंड दिन रहा। जीरो डिग्री सेल्सियस न्यूनतम तापमान होने के कारण कांके क्षेत्र में कई जगहों पर बर्फ की चादर देखने को मिली। इसके साथ ही अधिकतम तापमान में भी तीन डिग्री की कमी दर्ज की गई। बता दें, रविवार को जहां अधिकतम तापमान उन्नीस पॉइंट तीन डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया था, वहीं सोमवार को सत्रह पॉइंट पाँच डिग्री अधिकतम तापमान रिकॉर्ड किया गया। वहीं Ranchi का न्यूनतम तापमान सोमवार की रात को 10 डिग्री सेल्सियस रहा, जबकि जमशेदपुर का न्यूनतम तापमान 10 डिग्री सेल्सियस, वहीं डाल्टनगंज का न्यूनतम तापमान 4.1 डिग्री सेल्सियस, बोकारो का न्यूनतम तापमान 7.1 डिग्री सेल्सियस, चाईबासा का न्यूनतम तापमान 8.2 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। Jharkhand बिहार में डेढ़ लाख मोबाइल फोन हुए बंद। अवैध तरीके से मोबाइल कनेक्शन लेने वाले के खिलाफ अब दूरसंचार विभाग कार्रवाई कर रहा है। पिछले छह माह में दूरसंचार विभाग ने Jharkhand बिहार के डेढ़ लाख से अधिक मोबाइल कनेक्शन बंद किए हैं। विभाग के सूत्रों के मुताबिक कनेक्शन लेते समय कई तरह की गड़बड़ियां की गई थी। जिसकी आईडी दी गई थी उसकी तस्वीर नहीं थी। ऐसा ऑनलाइन फ्रॉड के लिए किया जाता है। इस तरह के फ्रॉड में लिप्त अपराधी कार्रवाई से बचने के लिए कई हथकंडे अपनाते हैं, लेकिन अब विभाग डाटा बेस साफ करने में जुट गया है। इसका नतीजा यह है कि छह माह में बड़ी संख्या में सिम बंद किए गए हैं। वहीं दूरसंचार अफसरों का कहना है कि यह सतत प्रक्रिया है जो आगे भी जारी रहेगी। Jharkhand बीजेपी के शीर्ष नेतृत्व में होगा बदलाव। Jharkhand बीजेपी में नेतृत्व परिवर्तन की सुगबुगाहट है। भाजपा की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक 16 व 17 जनवरी को होनी है। इस बैठक के बाद Jharkhand में संगठनिक फेरबदल हो सकता है। Jharkhand में भाजपा प्रदेश अध्यक्ष की जिम्मेदारी किसी नए चेहरे को मिल सकती है। जानकारी के मुताबिक किसी आदिवासी या एससी चेहरे को प्रदेश अध्यक्ष बनाया जा सकता है। भाजपा ने Jharkhand में लोकसभा चुनाव से जुड़े मिशन 2024 के साथ साथ उसी साल होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर भी तैयारी शुरू कर दी। यही वजह है कि मिशन 2024 को लेकर भी प्रदेश स्तर पर बदलाव के संकेत मिले हैं। आदिवासी वोटरों को साथ लाने की चुनौती भाजपा को है। ऐसे में बड़े आदिवासी चेहरे की जिम्मेदारी मिल सकती है। पलामू के छतरपुर में दिवाकर जी सहित आठ नक्सलियों की गिरफ्तारी की सूचना। पलामू के छतरपुर की पुलिस को बड़ी सफलता हाथ मिली है। नक्सली संगठन टीपीसी के दिवाकर जी सहित आठ नक्सलियों की गिरफ्तारी की खबर है। गिरफ्तार दिवाकर पलामू के मनातू थाना क्षेत्र का रहने वाला बताया गया है। हालांकि पुलिस ने इन नक्सलियों की गिरफ्तारी को लेकर आधिकारिक रूप से पुष्टि नहीं की है। उधर जैप तीन के पासिंग आउट परेड को संबोधित करते हुए Jharkhand के डीजीपी नीरज सिन्हा ने कहा है कि Jharkhand में पुलिस का मनोबल ऊंचा हुआ है। उन्होंने कहा है कि ओल्ड पेंशन योजना से पुलिस कर्मियों को बड़ी राहत मिली है। धनबाद में घायल दरोगा हिमांशु कुमार को एयरलिफ्ट कराया गया। राज्य में नक्सलियों पर नियंत्रण पाया गया। कई बड़े ऑपरेशन चलाए गए।
बाघमारा विधायक ढोलू महतो ने कोर्ट में किया सरेंडर। बाघमारा विधानसभा के विधायक और भारतीय जनता पार्टी के दिग्गज नेता ढोलू महतो ने एक मामले में सोमवार को कोर्ट में सरेंडर किया। ढोलू महतो पर वर्दी फाड़ने और वारंटी को पुलिस कस्टडी से छुड़ाने का आरोप है। बता दें कि हाई कोर्ट ने 12 दिसंबर को चार सप्ताह में लोअर कोर्ट में सरेंडर करने का आदेश दिया था। महतो आज गोपनीय ढंग से कोर्ट पहुँचे और सरेंडर कर दिया है। ढोलू महतो ने अभिषेक सिंह की अदालत में सरेंडर किया। गौरतलब हो कि पिछले महीना हाई कोर्ट में हुई सुनवाई के दौरान चार हफ्तों के अंदर निचली अदालत में सरेंडर करने को कहा था। पारसनाथ में जैन व आदिवासी अपनी परंपरा के अनुसार करेंगे पूजा। पारसनाथ पर्वत से जुड़ी धार्मिक आस्था और पूजा को लेकर उपजे विवाद को समाप्त करने के लिए गिरिडीह के मधुबन में बैठक हुई। जिला प्रशासन के आला अधिकारियों की मौजूदगी में हुई बैठक में आदिवासी व जैन समाज की विभिन्न कमेटियों के प्रतिनिधियों के अलावा स्थानीय सामाजिक संगठनों से जुड़े लोग और जनप्रतिनिधि शामिल हुए। बैठक में कई बिंदुओं पर सकारात्मक निर्णय लिए गए। तय हुआ कि पारसनाथ पर्वत पर दोनों धर्मों के लोग अपनी अपनी पुरानी परंपरा और मान्यताओं के अनुसार पूजा अर्चना करेंगे, साथ ही एक दूसरे के धार्मिक आस्था का सम्मान भी करेंगे। बैठक में शामिल विभिन्न समाज और संगठन के लोगों ने कहा है कि पारसनाथ पर्वत पर फिलहाल स्वामित्व की लड़ाई नहीं है और न ही कोई विवाद है। बेतला नेशनल पार्क से सटे गांव में अज्ञात जानवर के हमले से मजदूर घायल। पलामू टाइगर रिजर्व के बेतला नेशनल पार्क से सटे सरईडीह गांव में लाली माटी में एक अज्ञात जानवर द्वारा मजदूर राजदेव सिंह पर हमला कर दिया गया। इस घटना में वह बुरी तरह से घायल हो गया। उस जानवर द्वारा राजदेव सिंह के हाथ और पैर को पंजे के वार से नोच लिया गया। घटना की जानकारी मिलने पर विधायक रामचंद्र सिंह ने घायल मजदूर को इलाज के लिए अस्पताल भेजा। उसका इलाज स्थानीय स्वास्थ्य केंद्र में किया जा रहा है। स्थानीय लोगों के अनुसार उसे आदमखोर तेंदुआ के द्वारा हमला किया हुआ माना जा रहा है। हालांकि वन विभाग द्वारा अभी इसकी पुष्टि नहीं की गई है। आसपास के इलाकों में तेंदुए के पंजे के निशान तो ढूंढने के लिए टीम जुट गई है। विधायक लोबिन ने अपनी सरकार पर साधा निशाना। Jharkhand बचाओ मोर्चा के प्रदेश संयोजक सह बोरियो के विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने कहा है कि राज्य में जल, जंगल और जमीन बचेगा तो आदिवासी बचेंगे, इसीलिए हमें फिर से लड़ने के लिए तैयार रहने की जरूरत है। उन्होंने कहा है कि राज्य भर में तिरपन संगठनों को मिलाकर Jharkhand बचाओ मोर्चा की स्थापना की गई है। लातेहार में आयोजित मोर्चा के प्रमंडल स्तरीय सम्मेलन को संबोधित करते हुए विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने कहा है कि बिहार से Jharkhand अलग राज्य होने के बाद भी लोगों को मूलभूत सुविधाएं नहीं मिल रही है। राज्य में हेमंत सोरेन की सरकार बनने के बाद यहां के मूल निवासी आदिवासियों से किया गया वादा अब तक पूरा नहीं किया गया। सरकार बनने से पहले हेमंत सोरेन ने Jharkhand के लोगों से वादा किया था कि जल, जंगल और जमीन, एसपीटी एक्ट, सीएनटी एक्ट उन्नीस सौ बत्तीस खतियान और पेशा एक्ट को लागू करेंगे, लेकिन आज सरकार किसी मुद्दे को लेकर लागू नहीं कर सकी है।
डोहरे टूसू पोरोब में उमड़ा जनसैलाब। जमशेदपुर में पहली बार डोहरे टूसू का आयोजन किया गया। इस अवसर पर डिमना चौक से साकची गोल चक्कर तक डोहरे टूसू पर्व पर विशाल शोभा यात्रा निकाली गई। टूसू पर्व के अवसर पर आयोजित शोभा यात्रा में Jharkhand, बंगाल, उड़ीसा और छत्तीसगढ़ से काफ़ी संख्या में मूल झारखंडी शामिल हुए, जिसमें कुर्मी जनजाति समुदाय की पंचानवे प्रतिशत भागीदारी रही। इसके पहले 31 दिसंबर 2022 को धनबाद में इसका आयोजन किया गया है। लातेहार जंगल में दो भालुओं ने युवक पर किया हमला। लातेहार जिले के महुआ डांड जंगल में शनिवार शाम एक युवक करीब एक घंटे तक दो भालुओं के साथ संघर्ष करता रहा। उसने हिम्मत से काम लिया और उसकी जान बच गई, लेकिन भालुओं के हमले में वह बुरी तरह जख्मी हो गया। युवक राजेश इडवार नगर प्रताप गांव निवासी है। वह लातेहार सदर अस्पताल में इलाजरत है। उसके सिर पर जख्म के गहरे निशान हैं। राजेश ने बताया है कि टेवरकी गांव में बीमार मां को देखने के लिए बाइक से जा रहा था। डोढ़ा गांव मार्ग में जंगल पार कर आगे बढ़ा, तभी दो भालू सामने आ गए। भालुओं ने उसे घेर लिया, उसके चारों ओर घूमने लगे। तभी एक भालू ने पीछे से हमला बोल दिया। संतुलन बिगड़ने के बाद वह गिर गया। मुख्यमंत्री Hemant Soren Dhanbad passing out parade में हुए शामिल। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन गोविंदपुर स्थित Jharkhand सशस्त्र पुलिस तीन में आयोजित पासिंग आउट परेड समारोह में बतौर मुख्य अतिथि शामिल हुए। बता दें, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन धनबाद पहुंचे। यहां वो गोविंदपुर स्थित Jharkhand सशस्त्र पुलिस तीन में आयोजित पासिंग आउट परेड समारोह में बतौर मुख्य अतिथि शामिल हुए। इस दौरान उन्होंने पासिंग आउट परेड की सलामी ली और जवानों को बधाई दी। महिला मुखिया के एकतरफा प्यार में युवक ने खाया जहर। dumka नगर थाना क्षेत्र के बक्सी बांध निवासी 27 साल के रोशन कुमार ने दुधानी पंचायत की मुखिया जूली मरांडी सिन्हा से एकतरफा प्यार के चलते रविवार को जहरीला पदार्थ खा लिया। उसे गंभीर हालत में dumka मेडिकल कॉलेज अस्पताल भेजा गया, जहां से उसे धनबाद रेफर कर दिया गया। यहां भी वह मुखिया के बिना धनबाद अस्पताल जाने को तैयार नहीं हो रहा था। इधर मुखिया ने युवक पर गाली देने और ब्लैकमेल करने का आरोप लगाते हुए पुलिस से शिकायत की है। युवक के पिता ने मुखिया पर बेटे को अपने प्यार में पागल करने का आरोप जड़ा है। इस मामले में रविवार को थाने से लेकर अस्पताल तक घंटों ड्रामा हुआ। दरअसल सुबह रोशन और मुखिया के घर वालों में कहा सुनी हुई, शिकायत नगर थाना पहुंची। कोर्ट फीस में वृद्धि को लेकर आंदोलन जारी। Jharkhand में कोर्ट फीस में वृद्धि को लेकर अधिवक्ताओं का आंदोलन जारी है। दो दिवसीय आंदोलन के बाद रविवार को Ranchi में बार काउंसिल की आपात बैठक भी हुई, जिसके बाद उन्होंने 9 और 10 जनवरी को भी न्यायिक कार्यों से खुद को दूर रखने का फैसला लिया है। बता दें, अधिवक्ता कोर्ट फीस संशोधन विधेयक वापस लेने की मांग पर अड़े हैं। Jharkhand में कोर्ट फीस वृद्धि के विरोध में प्रदेश के सभी जिलों के लगभग तैंतीस हजार अधिवक्ताओं का आंदोलन अब भी जारी है। धन्यवाद।